नमस्ते, मैं Dr.Somveer_Arya आप सभी का स्वागत करता हूँ योग दर्शन की व्याख्यान माला के इस कार्यक्रम में। आज हम बात करेंगे साधन पाद के सत्रहवें सूत्र की, जिसमें हम दुख के कारण की बात करते हैं कि दुख का कारण क्या है, यानी कि तकलीफ और जो कष्ट की बात हमने कही कि जो दुख है वो उसका कारण क्या है, कैसे हमें दुख की प्राप्ति होती है, क्या ऐसी सिचुएशन होती है, क्या ऐसी अवस्था होती है जिसमें दुख, जो दुख का कारण बनती है, उसकी हम बात करते हैं सत्रहवें सूत्र के साथ। चलिए पहले सूत्र, उसके बाद उसकी व्याख्या। दृष्टर दर्शो संयोगो हे हेतु। अब इसमें सबसे पहले बात देखते हैं दृष्ट यानी कि देखने वाला। अब देखने वाला कौन है? पुरुष, यानी कि हम, आत्मा जिसको हम कहें, पुरुष जिसको हम कहें, तो उसको बोलते हैं दृष्ट। दृष्ट यानी कि देखने वाला। दर्शो यानी कि प्रकृति, प्रकृति दर्शो होती है, दृश्य होती है, और दृष्ट होता है, देखने वाला होता है पुरुष। उसके बाद संयोगो, उनका आपस का संयोग, उनको आपस में एक मानना, हे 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 हेतु, त्यागने योग्य हेतु यानी दुख का कारण है। उसमें हे हेतु की बात की, यानी कि वो त्यागने योग्य है, उसको त्याग देना चाहिए, उस, उस गलत ज्ञान को, गलत जानकारी को त्याग देना ही चाहिए, जो कि हेतु यानी कि दुख का कारण है। इस प्रकार से आप देखेंगे कि प्रकृति और पुरुष दोनों अलग-अलग चीजें हैं, और प्रकृति और पुरुष को एक मानना, यहाँ पे उनको एक मानना, संयोग यानी कि उनको एक मानने की जो भूल होती है वो हे, हेयम, हेयम यानी कि त्यागने योग्य हेतु यानी उसका कारण है, यानी कि त्यागने योग्य जो कारण है वो संयोग है, प्रकृति और जीवात्मा, प्रकृति और आत्मा का संबंध आपस में, उनको एक मानना। इसको हम ऐसे भी ले सकते हैं कि पुरुष, आत्मा और परमात्मा को एक मानना, दृक और दर्शन शक्ति को, जैसे जिस प्रकार से जो अस्मिता नामक जो क्लेश था वो इससे बिल्कुल रिलेट करता है। उसमें अस्मिता में क्या कहा गया था, जो दृक और दर्शन शक्ति उनको एक मानने की जो भूल है वो अस्मिता कहलाती है, यानी कि दोनों को एक ही मानना, जबकि दो अलग-अलग चीजें, यहाँ भी दो अलग-अलग चीजें हैं, प्रकृति और पुरुष, इन दोनों को एक मानना ही दुख का कारण कहा गया है और उसको हेयम यानी कि त्यागने योग्य बताया है। तो हेतु क्या है? कारण। तो कारण क्या हुआ? प्रकृति और पुरुष को एक मानना, यानी कि दो अलग-अलग चीजों का यदि आप एक समझने लगते हैं वो दुख का कारण होता है। दो अलग चीजें हैं तो उनको अलग ही मानना चाहिए, तो अलग ना मान करके उनको एक ही स्वरूप समझना, उनको एक ही मानना अस्मिता नामक दोष भी होता है। और अस्मिता नामक दोष के कारण ही वो दुख का कारण होता है कि उसी से आपको दुख उत्पन्न होता है, तकलीफ उत्पन्न होती है, यानी कि आप चीज़ों को सही रूप में, यथार्थ रूप में नहीं जान पाते, तो उनको यथार्थ रूप में जानना चाहिए। यदि यथार्थ रूप में जानेंगे तो तभी कहा है हेयम हेतु, यानी वो त्यागने योग्य है, यानी कि ऐसा ज्ञान, ऐसी जानकारी, ऐसा कोई भ्रम आपको है जिसमें आपको दुख हो सकता है, तो वो त्यागने योग्य है, उसको उस कारण को त्याग देना चाहिए। इसीलिए कहा हे हेतु, यानी कि उस वही त्यागने योग्य कारण है, उस कारण को आपने जल्दी से जल्दी त्याग देना है। यानी कि ऐसी, ऐसा ज्ञान, ऐसी जानकारी, ऐसी रॉन्ग नॉलेज जो आपको भ्रम में डाले, जो आपको गलत जानकारी प्रदान करे, उसको तुरंत आप छोड़ दें। तो छोड़ने योग्य जो होता है वही कारण इसमें बताया है, यानी कि प्रकृति और पुरुष का आपस में एक मानना, उनके संयोग को ही दुख का कारण इसमें कहा गया है। तो इस सूत्र से रिलेटेड कोई आपका प्रश्न है तो आप जरूर लिख भेजिए हमें, और अपना कीमती समय देकर के योग दर्शन की व्याख्यान माला में हमें सुनने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया, और बार बार अप्रिशिएट करने के लिए, बार बार आपकी अटेंशन के लिए, बार बार आपके सकारात्मक सुझावों के माध्यम, सुझावों के लिए मैं आप सबका धन्यवाद करता हूं, और आशा करता हूं कि आप आगे भी हमारे साथ ऐसे बने रहेंगे। तो मैक्सिमम लोगों तक इस वीडियो को शेयर करें ताकि और लोग भी इसका लाभ उठा सकें, और कोई कमी है, कोई आपका सुझाव है, प्रतिक्रिया है, तो वो मुझसे ज़्यादा से ज़्यादा मुझ तक पहुंच सकें। इसी उद्देश्य के साथ आगामी सूत्र को लेकर के जल्द आपके सामने प्रस्तुत होता हूँ। तब तक के लिए आप सबका धन्यवाद। नमस्ते।